नमस्कार दोस्तों। दोस्तों, मैं CA Prabhakar Gupta Suresoft tax professional के यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक अभिनंदन। दोस्तों, यदि आपका GST का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया है तो ये आपके लिए बहुत काम की न्यूज आई है। जी हाँ दोस्तों, अब आप अपने GST के रजिस्ट्रेशन को दोबारा से Active करा सकते हैं। आप उसे कब Active करा सकते हैं, कैसे Active करा सकते हैं, इन सब के को जानने से पहले आपसे रिक्वेस्ट, हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और हाँ, इस वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा ताकि आपको क्लियर हो जाए कि आप अपना जो GST का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया उसे कैसे रिवोकेट करा सकते हैं। दोस्तों, यदि आपने अपनी GST की रिटर्न्स फाइल नहीं की थी, जैसा कि आप जानते होंगे कि यदि अगर आप रेगुलर टैक्स पेयर हैं और आप लगातार छः महीने तक अपनी GSTR three B file नहीं करते हैं तो आपका GST का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है, सुमोटो डिपार्टमेंट कैंसिल कर देता है। यानी वो ये मानता है कि जब आप कोई बिजनेस ही नहीं कर रहे, रिटर्न फाइल नहीं कर रहे, नॉन कंप्लायंस करते हो, तो आपका GST का रजिस्ट्रेशन कैंसिल क्यों ना कर दिया जाए, तो वो उसे कैंसिल कर देता है। इसी प्रकार यदि आप कंपोजिट डीलर हो और आप क्वार्टरली रिटर्न्स फाइल करते हो तो उस केस में यदि आपने तीन लगातार क्वार्टर तक अपनी GST की रिटर्न फाइल नहीं की तो GST का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो जाता है। यदि आपका रजिस्ट्रेशन इन दो कारणों में से, यानी कि अगर आप कंपोजिट डीलर हैं तो आपने तीन रिटर्न्स फाइल नहीं की थी, या अगर आप रेगुलर हैं आपने छह रिटर्न्स फाइल नहीं की, इस कारण से यदि आपका GST का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ है तो आप अपने GST के रजिस्ट्रेशन को दोबारा से Active करा सकते हैं, रिवोक करा सकते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आपका ये डीएक्टिवेशन जो GST का हुआ है, जो GST का Cancellation हुआ है, वो 1 मार्च 2020 से लेकर के यदि आपका 31 अगस्त 2021 के बीच में यदि आपका ये रजिस्ट्रेशन कैंसिल हुआ है तो आप इसको रिवोक करा सकते हैं 30 सितंबर 2021 तक। जी दोस्तों, आपके पास में टाइमलाइन है। नॉर्मली जो रिवोकेशन की टाइमलाइन होती है वो छः महीने की होती है, यानी कि जब आपका सुमोटो डिपार्टमेंट इन कारणों से GST का रजिस्ट्रेशन कैंसिल कर देता तो विद इन सिक्स मंथ आप एप्लीकेशन फाइल करके अपना GST का रजिस्ट्रेशन दोबारा से Active करा सकते हैं। परंतु गवर्नमेंट ने डेट बढ़ा दी है। वो कहते हैं कि यदि आपने 1 मार्च 2020 से लेकर के और यदि 31 अगस्त 2021 के बीच में किसी भी पीरियड में यदि आपका GST का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया था non filing of GST return के कारण, तो आप उसको रिवोक करा सकते हैं, लेकिन उसकी जो डेट है वो आपकी 30 सितंबर है। तो दोस्तों, यदि अभी भी आपको लगता है कि आपका GST का रजिस्ट्रेशन कैंसिल हो गया और वो Active होना ज़रूरी है, आपके बिजनेस के लिए बहुत ज़रूरी है, तो आप उसे तुरंत रिवोक कराइए। रिवोकेशन से रिलेटेड यदि आपको किसी सर्विस की ज़रूरत हो तो आप श्योरसॉफ्ट को उनके जो कॉन्टैक्ट नंबर आपके सामने आपको दिए गए हैं, आप उन कॉन्टैक्ट नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं या कमेंट बॉक्स में भी कमेंट डाल सकते हैं। दोस्तों, हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिएगा। नमस्कार।